श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दर्शकों, पूज्य गुरुदेव द्वारा बताया गया उपाय है। इस उपाय को करने से आपके ऊपर जितना भी कर्जा होगा वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। अगर आप अपने जीवन में कर्ज के बोझ तले दब चुके हैं, कर्ज चुकने का नाम ही नहीं ले रहा है, धन आने के कोई भी मार्ग आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो मंगलवार के दिन ये आसान सा उपाय करना बिल्कुल न भूलें। मात्र पांच मंगलवार आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आपके ऊपर से जितना भी कर्जा होता है वे हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है। इस उपाय को करने मात्र से ही आपके घर में माता लक्ष्मी का आगमन प्रारंभ हो जाता है, धन आने के नए नए मार्ग खुल जाते हैं। दर्शकों, इस उपाय को करने के लिए आपको पांच वड़ के साफ स्वच्छ पत्ते लेने हैं। ध्यान रहे ये पत्ते कहीं से कटे पिटे नहीं होने चाहिए, एकदम साफ स्वच्छ कोमल से पत्ते आपको वड़ के लेने हैं, जिसे कि बरगद का पत्ता भी कहा जाता है। फिर उसके बाद आपको पांच आटे के दीपक लेने हैं। ये आटे के दीपक आपको बिना नमक के लेने हैं, यानी कि जो आटे के दीपक आप बनाएंगे उनमें नमक का प्रयोग आपको नहीं करना है। उसके बाद शुद्ध सरसों का तेल इन दीपकों में भरना है और रुई की लंबी बाती का प्रयोग करना है। फिर उसके बाद आपको किसी भी हनुमान मंदिर में जाना है। आप ये उपाय मंगलवार के दिन शाम के समय करेंगे। जब आप हनुमान मंदिर में जाएंगे तो पांचों पीपल के पत्तों को बराबर एक लाइन में रख लेंगे और उन पत्तों के ऊपर आप जो आटे के दीपक पांच लेकर गए हैं, जिसमें कि शुद्ध सरसों का तेल भरा हुआ है और रुई की लंबी बाती डली हुई है, उन पत्तों के ऊपर उन पांचों दीपकों को रख देंगे, यानी कि पांचों पत्तों पर पांचों दीपकों को रख देंगे। एक पत्ते पर एक दीपक, दूसरे पत्ते पर दूसरा दीपक, इसी तरह पांचों पत्तों पर पांचों दीपक आपको रखने हैं और वो दीपक आपको जला देने हैं। उसके बाद हनुमान जी के ओम हन हनुमते नमः मंत्र का जाप कम से कम ग्यारह, इक्कीस या इक्यावन जितना आपके ऊपर संभव हो उतनी बार आपको वहीं बैठकर करना है। उसके बाद भगवान हनुमान से आपको प्रार्थना करनी है कि आपके ऊपर जितना भी कर्जा है वह जल्द से जल्द समाप्त हो जाए। ऐसा करने मात्र से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और आपके ऊपर जितना भी कर्जा होता है वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है और माँ लक्ष्मी का आगमन आपके घर में पुनः प्रारंभ हो जाता है और माता लक्ष्मी की असीम कृपा से आपके घर में जितना भी कर्जा होता है वह धीरे धीरे चुक जाता है। धन आने के नए नए मार्ग खुल जाते हैं और आपकी आमदनी के नए स्रोत बनते हैं। यदि आपका व्यापार भी ठप पड़ गया है वह भी तेज गति से चलने लगता है। दर्शकों, उम्मीद है आपको ये उपाय बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा। उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। ऐसे उपायों से भरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।